इसराइल और हमास इस वक्त युद के मुहाने पर खड़े हैं ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हमास ने इसराइल पर 5000 से ज्यादा रॉकेट दागे थे इस वज़ों से जंग का साइरन बच गया है और अब युद के मैदान में इसराइल भी उतर चुका है इसराइल ने हमास पर जवावी हमला कर दिया है इसराइली एरफोर्स के ओर से एक्स प्लाटफॉम पर जानकारी दी गई है कि इसराइली वायुसीना के दरजनों लड़ाकों विमार अब गाजा पट्टी मेक का इस्थानों पर आतंकवादी संगठन हमास के ठिकानों पर हमला कर रहे हैं इसराइली वायुसीना आतंकी ठिकानों पर ताबर तोड़ हमले कर रही है हमले के बाद तेल अबीब के एरपोर्ट को बंद कर दिया गया है खबरों के मुताबिक इसराइल के प्रधान मंत्री वार रूम से हमले के बाद के हालातों पर नजर रख रहे हैं अजर्खे इसराइल अनाखू बमिल्खमा लो बमिब्चा लो बस्वविम बमिल्खमा बौकर हमस पत्च बमतकपת पतर अजर्च हनिक प्ट प्तुर अजर्ख्थ छानिक नגद मधिन न्री अजर्गिया ऐन्गु बतों जे, मशाות הבוקर המוקדमות, कि नसी התרשם מערכת הביטחון थלते हैं कौदvändsky, कודमकू कל, לתאר את הישובים מהמחבלים שחדרו פנימה הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו बमकבिल ओरेती लवद्या गियूस मिलूईम नर्खब वलाशीव मिलखमा शारा बाुत्समा और बाकिफ शहाओ लो ही कीर, हाओव येशलें मेखीर शहू लो यदा मोतो बतादें किस से पहले आजातंकियों ने गाजा से इसराइल में प्रवश किया था, जानकारी के नुसार ये हमला भारती समय के मुताबक, शनिवार की सुभार नौवजी शुरू हुआ जिसके बाद इसराइल की और से रेड अलर्ट जारी कर दिया गया था झालर्ट